नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news 24 और मैं हूं आपके साथ स्नेहा मनोज। देखिए, बिहार में विधानसभा चुनाव अगले साल है, उसके पहले बिहार की चार सीटों पर उपचुनाव होने वाला है। एक तरफ जहां बिहार की राजनीति में लोगों ने अपनी नई-नई राजनीतिक पार्टी बनाना शुरू कर दिया है, तो दूसरे तरफ राजनेताओं का पार्टी से इस्तीफा देने का दौर भी शुरू हो गया है। हम बात कर रहे हैं एलजेपीआर के प्रदेश उपाध्यक्ष राकेश रौशन की। उन्होंने पार्टी से इस्तीफा दे दिया है और इस्तीफा देने के बाद अब उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया है। आज ही उन्होंने मौर्य होटल में प्रेस कॉन्फ्रेंस किया है और इस दौरान उन्होंने कई अहम जानकारी अपनी जनता और अपने लोगों के साथ साझा की है। इस प्रेस वार्ता में राकेश रौशन ने निरहुत स्नातक निर्वाचन क्षेत्र से आगामी चुनाव स्वतंत्र उम्मीदवार के रूप में खड़े होने का निर्णय लेते हुए एक महत्वपूर्ण घोषणा की। उनके साथ अट्ठाईस हजार स्नातकों का समर्थन जुटाकर उन्होंने इस चुनाव को त्रिकोणीय मुकाबले में बदल दिया है और अब हैरान कर देने वाले नतीजे की भी उम्मीद जनता ने बांध ली है। आपको बता दें कि राकेश रौशन ने सीधे तौर पर बताया कि पिछले कुछ समय से मैं महसूस कर रहा हूं कि शिक्षा, स्वास्थ्य और रोजगार जैसे बुनियादी मुद्दों पर समर्पित और सशक्त नेतृत्व की आवश्यकता है। गठबंधन की राजनीति के चलते इन महत्वपूर्ण विषयों पर प्रभावी काम करना संभव नहीं हो पा रहा है। तो सीधे तौर पर उन्होंने चिराग के सपने को पूरा करने के लिए गठबंधन सबसे बड़ी बाधा बताई। एलजेपी रामविलास के अन्य नेताओं जैसे मेरा सपना भी बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट का है, लेकिन मैं मानता हूं कि इस उद्देश्य को गठबंधन के ढांचे में रहकर पूरा नहीं किया जा सकता। इस कारण वर्ष 2020 में हमारी पार्टी ने स्वतंत्र रूप से चुनाव लड़कर अपना वर्चस्व स्थापित किया था। उन्होंने गठबंधन की राजनीति को दुष्परिणामों पर प्रकाश डालते हुए कहा कि इस राह में कई कार्यकर्ताओं और नेताओं का नुकसान हुआ है। उदाहरण के तौर पर रुपौली विधानसभा उपचुनाव में पार्टी के प्रमुख नेता शंकर सिंह को निर्दलीय चुनाव लड़ने पर मजबूर होना पड़ा था और उनकी जीत के बाद उन्हें जदयू में शामिल होना पड़ा। गठबंधन ने कई बलि ली और अभी भी बलि वाले चुनाव की ली जा रही है। मैं वीर का बेटा हूं और लड़ते लड़ते मरना पसंद करूंगा, ना कि बलि चढ़ाने का। रोशन ने कहा कि उनका उद्देश्य युवाओं, छात्र और शिक्षित वर्ग की आवाज को एक मजबूत राजनीतिक मंच पर प्रदान करना है। उन्होंने आगे कहा कि मैं चाहता हूं कि समाज में हर वर्ग का सहयोग मिले ताकि हम प्रगति की दिशा में एक सशक्त और सामूहिक कदम उठा सके। तो सीधे तौर पर एलजेपीआर के प्रदेश उपाध्यक्ष, पूर्व प्रदेश उपाध्यक्ष राकेश रौशन ने आज प्रेस वार्ता कर इन सभी बातों की जानकारी दी और सीधे तौर पर उन्होंने सबसे बड़ी बात उनकी प्रेस वार्ता से निकल करके सामने आ रही है कि उन्होंने निर्दलीय चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है। आप इस खबर को लेकर के क्या सोचते हैं, हमें कमेंट में लिख करके बताएं। धन्यवाद।